साधी के आड से नौ महीने बाद ये पत्नी को जो है बलट किंसर हो गया कोई रास्ता ही नहीं दिख पा रहा है कभी कभी ऐसा हो जाता है कि अपने आपको खतम कर ले नहीं नहीं सोचा नहीं पापा आटो चलाते है अवी तक 55 लाख रूपय हमारे खर्च शूच हो किया जमीन जैजाद सेविंग सारे कुछ हमने लगा दिये लेकिन अब कहीं से कोई रास्ता नहीं दिख रहा है मैं तो बोलती हूं छोड़ दीजिया मेरा कुछ नहीं हो सकता जाइए अपना जॉब करिए अपना लाइफ देखिए मुस्कुराते हुए बोले इतना गंभेर बीमारी है देखिए अब हमारे साथ एक ऐसे बेबस पती है जो अपने पतनी के इलाज के लिए जमीन जैदा सबकुछ बेज देते हैं यहां तक कि अपने पूरे जीवन भर की कमाई लगा देते हैं फिर भी चाह के भी यह पतनी को नहीं बचा पा रहे है क्या नाम हूँ आपका मेरा नाम अमदेब कुमार कुमार हुआ अमन जी बताए कहां क्या परहने वाले हैं आपको कब पता चला कि आपकी पतनी को बलड कैंसर हो कि रहा है साधी के बाद आप घर से बाहर निकले जॉब करने के लिए तो साधी के कितने महीने बाद आपको पता चला कि कैंसर है आठ नौ महीने बाद साधी मिडिल क्लास फैमी के क्या होती है साधी हुआ पंदर विच दिन बाद ही मैं जॉब के लिए निकल गया जॉब पही था मैं चट में आया चुट्टी पे दो दिन बाद क्योंकि प्राइबे सेक्टर वालों को तो वही हाल रहते हैं मैं आया चट में फिर दो दिन में वा कुछ था भी नहीं से कोई दिक्कत नहीं था सब बिल्कुल थीक था एक बैग आपको पता चला ना अच्छा यह बता यह अक्सर देखा जाता है कि जब पतनी को कोई बिमारी होता है तो एक पती जो है बहुत सारे सब लोग के बारे में नहीं बोले कुछ लोग ऐसे है जो को बीच मजधार में छोड़ देते हैं या फिर दूसरा साधी कर देते हैं लेकिन फिर भी देखा जा रहा है कि आप लगातार अपनी पतनी के लिए लगे हुए है कितना पैसे खर्चा कर दिये कितना संघर्ज कर रहे है अभी तक 55 लाक रुपे हमारे खर्च हो जोके है जिसमें हमने अभी तक अपना सब कुछ जमीन जैजाद सेविंग बैंक से जो प्राइबेट होते हैं सबसे ले लिया सारे कुछ हमने लगा दिये लेकिन अब कहीं से कोई रास्ता नहीं दिख रहा है अब इस मर्जधार में कोई रास्ता ही नहीं दिख पार है कभी-कभी ऐ इसा माइन ऐसा करता है कि अपने आपको खबड़ा है मुझे लगता है कि मदध करेंगे जब यहां तक आने तक बढ़ें प्रीज हमने फिर भी शवोग को लोग सबसारात के बहुत सारे लोग जो है सुपोर्ड करते हैं सपूर्ट करते हैटें रहा हुज लेगिन कोई वीडियो रन करता है न हमारा made iki पे Manhंत करता क कभ यह किरका और बात किल लात की बाता है가지고 कल रगास से पहले मैं मे कुछ नहीं पता था कि इतना क्या होगा कल रात में धुक्ति अग्या पास सब कुछ है चल रहा है अब इमिडिटली 5 लग का कहां से सर्भाइब कर पाऊंगा हर महीने लगभग कितना कर बाऊंगा कोई एक्सपेंस का लिमिटेशन सी नहीं रहता है अब देखो इस मेहने 5 लग कर घा गय कहां से सरभाइब कर बाऊंगा इंसान उसे अमारे दो चोटी बहने थे पाटाई लेका उसके साधी के कर्चे ऑफ पर आब गाल वा बिए ल जाया गजा चाहिए अपनी पेसाल हो जाया ना पतनी मैं तो सारे समाज की अपनी ने सोच मौध्या गल्ती इसमें इस बेचारी के गल्ती इसने अभी एपनी लाइफ में देखा ही क्या है मातर त पिर इसमें इसकी कोई गलती तो प्यार बोलते जो साधी के समय जो साथ बचनों का जो बंधन होता है उस चीज पर अमल करके आप देखो न पैसा तो इनसान फिर कमा लेगा अभी अगर लोगों का सपोर्ट रहा तो मैं इस मुशिवत से सही सलमत पार निकल जाए अब बाकी अधाली बार सुनी तो फिर क्या कुछ मन में चला था सुजन इसा यहीज कि मेरा चाह्वा सुजन के मारे नहीं कुछ पता भी नहीं चल पा रहा था और चक्कर हो कर सा रहा था कुछ समझ में नहीं आया था जब ब्लड चड़ गया या फिर प्लीट लिटbn दैशज घ्ड़ पत्नी के इलाज के लिए सारा जौब कमाई सबकुछ छोड़ कर दिन रात आपका सेवा कर रहे हैं इनके लिए क्या कहना चाहिए यह तो मेरे लिए बहुत कर रहे हैं आजकल कोई बहुत कमी मिलता है करने वाला कभी बोलती है कि क्यों हमारे साथ है आप जाके जौब करिये है इसा बोलती है मैं तो बोलती हूं छोड़ दीजिया मेरा कुछ नहीं हो सकता जाए अपना जौब करिये अपना लाइफ देखिये अपती को ऐसे आप छोड़ देजिये मेरे साथ मुस्कुराते हुए बोले इतना गंभेर बीमारी है फिर भी मतलब मतलब मेरा कुछ हो भी त इतना डिप्रेस्ट क्योंकि मैं बहुत चीजे चीपाने के करता हूं लेकिन कभी ने कभी सामने आही जाती है तो हमें इतना डिप्रेस्ट क्योंकि इसे पता है हमारी लेवल क्या है और मैं कहां तक किस लेवल तक काम कर रहा हूं तो यह चीजे देखकर करती कि आप पापा आटो चलाते हैं कोई उतना बड़ा आती नहीं उन्हें आटो चलाके हमें इतना पढ़ाया लिखाया बागवान गर्या से सब कुछ सही चल रहा था लेकिन होनी को कुछ और ही मंजूर था क्या क्या परिशानी होता अभी के समया कोई मतलब ठीक नहीं रहता है कभी चेस्ट में पेन कभी सिर में पेन मतलब कुछ न कुछ अलग-अलग होते ही रहते हैं हमेशा आपके घर के लोग भी सपोर्ट करते हैं कि हाँ फैमिली मेर सपोर्ट करते हैं वो बोलते हैं जैसे कि न की तरफ से कुछ पैसा करा मिला की तरफ से कैंशर वालों को साल में एक बार मिलता है पर्श टाम असी जर मिला पिछले ताम हमने 4,60,000 का एस्टिमेट लगाया उन्होंने क्रें साथ हजार किया हो तो हमारे मंथिक उतना खर्चा नहीं हो पाते शरकार्टican को पर ₨ कोई अइसा जन्पधी नहीं चोड़ा कि इसे बिचित Committee कि वह नहीं हो च्पॉट नहीं चुड़ा मैं पहले इंस सब चीजें को नहीं जाना पहले मैं सरकारी फन देखा फिर जन्पति निदी सब मैं बोलूंगा फिर बड़े लोग है उनका फिर नाम खड़ाब हो जाएगा फिर वह चीजे कभी ऐसा लगता है कि हमारे उपर पत्नी जो है बोज है भाई दिनराथ हम सब कुछ छोर कर लगे हुए हैं बोज लगती है प पहले यह पतना के चाहे अपोलो हो जाया इसके अलवा महाबीर बहुत सारे अस्पाटाल में जाके इलाज भी करा चुके हैं प्लस आई वेट भी चल रहे है राजस्थान में भिलवारा में नोकरा अस्राह में वहां से चल रहे हमाचल पर्देस में कांग रहा है हिमाले इन का लक्षन जो है ठीक नहीं है आते कुछ यह सब होने लगा इस यह सीजे भी आपको सुने ग्रामीन एरिया में सब चीजे ज्यादा होते हैं मैक्सिमुम लोगों ने कहा कि छोड़ दो एक और लेकिन हमारा फर्ज क्या बनता है हमारे इस दूजों में क्या फर्ज बनता है कि म मेरे दौर मलब मेरे आशा बही न कोई अपना घर छोड़ के आता है साधी होता है लड़की अपनी पुरी फैमिली को छोड़ के किसके परोशार आती है अगर मैं ही छोड़ दू तो फिर इसका क्या कोई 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 नहीं साहरा है क्या लगता है पती आपको बचा लेंगे अब नहीं दिख रहा है कि हम इस मुश्यवत से पार लगता है क्योंकि इधर कहीं से कोई option ही नहीं आ रहा है अब जो हमारे करज़दार है वह देली कॉल करके काल दिखाऊंगा पंदर से बिस कॉल बराबर आते रहते कि पैसे दो पैसे दो पैसे ना कर्ज लिए पंदर लाक रुपर करज हो चुके हैं उन लोगों कोदर अब उदर कर्ज यही तो अब रास्ता नहीं दिख रहा है कैसे ह प्लस बीमारी अभी चरहन सीमा पर अभी कंप्लिकेशन आए मैंने कल रात आप देखो अभी नौरात्री के ताइम चल रहा है सारे लोग पूजा पात मेला घूमने में लेगे हुए अब मैं सब कुछ हो चार के दॉक्टर के चकर लगा रहा हूं जैसी जो धाई तीन साल च चुका हूँ बस कैसी भी करके सही सलमत वाइब को बचाने है हमारे लिए कोई तेवहार कुछ नहीं बस इस मुच्वत से निकल जाओंगा फिर नया जनम हो जाएगा जला सोची की तेवहार पर कुछ भी जो है अभी के समय सोभावी सी बात है क्योंकि इनके पतनी जो है वो चोटी मोटी मदद भी करते हैं तो अगर आपके एक रुपे से किसी का जान बस सकता है तो वो परियास क्यों नहीं आप कर सकते हैं तो लोग चाहे तो मदद भी कर सकते हैं मेरा कंटेक्ट नंबर है 800-283-7673, 800-283-6673, इस नंबर पर बात करें, किसी भी तरह का डाउट परिसानी भी हुआ आपको अभी तक है, मतलब इलाज कराने में कोई रोकना उकना कुछ चीजे परिसानी है, मिडिल क्लास फैमली की सर, सबसे बड़ी इसू, फैनेंसल इसू आ सबसे बड़ा इसू आ रहा है, बाकी सरकार को भी कही ना कहीं ऐसे लोगों पर ध्यान देने के जरूवत है, क्योंकि जब वो लोग बिमार होते हैं, उनके घर के बच्चे, बीविया, पतनी, इसके अलावा जो है बहन बिमार होती है, तो वो लोग अराम से जाके विदेश में कहीं न कहीं इलाज करा लेते हैं, क्योंकि उनके पास पैसे होते हैं, लेकिन मेडिल क्लास के जो लोग हैं, वो पैसे के अभाव में इलाज नहीं कर पाते हैं, तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट रहेगा कि आप लोगों से जितना सहयोग हो सके, इनका मदद केजिए ताकि ये अपनी पत्नी को जो है वो बचा सके बाकि इस फूरे वीडियो को देखकर आप लोग क्या सोचते हैं अपने राहे हमें जरूर दे अपने साथ जुरे रहें बहुत बधनेवाद